अनीता को देखने वाले आए हुए थे। अनीता ने कई तरह की चीजें खाने के लिए बनाई हुई थी और उसकी माँ बढ़ चढ़कर हर चीज की तारीफ कर रही थी। हमारी अनीता बहुत अच्छे समोसे बनाती है। मुझे तो याद ही नहीं है कि मैंने आखिरी बार बाहर से समोसे कब मंगाए थे। सच में बहन जी, समोसे तो सचमुच बहुत लाजवाब बने हैं। इतने टेस्टी भाई, मेरी बहू के हाथों में तो जादू है जादू। हमें तो आपकी बेटी पसंद आ गई है और हम बारात लेकर आएंगे। आपने बहुत समोसे खा लिए, अब हमारी बारी है। <laughs> और उनके ऐसा बोलते ही सब जोर जोर से हंस पड़े। और कुछ दिन बाद ही अनीता की शादी आकाश से हो जाती है। आकाश एक बहुत ही होनहार लड़का था और मेहनती भी, एक कंपनी में सुपरवाइजर था। घर में अकेला वही कमाने वाला था। शादी के बाद अनीता ने आकर घर को संभाल लिया। उसकी सास अनीता के साथ हर वक्त खड़ी रहती। दोनों में सास बहू का रिश्ता कम और माँ बेटी का ज्यादा बन गया। समय हंसी खुशी बीत रहा था। अनीता और आकाश के दो बच्चे होते हैं और अब वो दोनों पाँच छह साल के थे। दोनों ही स्कूल जाने लग गए थे। एक दिन की बात है। क्या हुआ बेटा, आज फैक्ट्री नहीं जाना क्या?
नहीं माँ, कल हमारी फैक्ट्री में मजदूरों और मालिकों के बीच में लड़ाई हो गई। वहां का माहौल देखने के बाद मालिक ने मुझे काम में ढील बरतने का इल्जाम लगा दिया, जबकि मैंने पूरी मुस्तैदी से काम किया था। उन्होंने मुझे फैक्ट्री से निकाल दिया है।
भला ये क्या बात हुई, करे कोई और भुगते कोई। देखो, ये सब तो होता ही रहता है। प्राइवेट नौकरी है, कोई भरोसा थोड़ी ही है। इस तरह मुंह लटकाने से कुछ नहीं होगा। तुम दूसरी जगह ट्राई करो। और हाँ, बच्चों ने कहा कि समोसे बनाओ, तो आज मैं समोसे बना रही हूँ, इसलिए आज समोसे खाओ और थोड़ा सा दिमाग को चलाओ। अनीता सबके लिए समोसे बना कर ले आई। बच्चे भी स्कूल से आ चुके थे। सभी लोग समोसे खा रहे थे कि तभी आकाश का दोस्त घर आता है। अरे भाई साहब, बड़े सही टाइम पर आए हैं। देखो, मैंने अभी गरम गरम समोसे निकाले हैं, चाय बनाकर लाती हूँ।
नेकी और पूछ पूछ, भाई मेरी किस्मत में आज समोसे खाने लिखे थे। अरे आकाश, तेरे बारे में पता चला। मैं तो तेरे से पूछने आया था कि आखिर कल तुम्हारी फैक्ट्री में क्या हुआ। क्या बताऊं यार, उन लोगों का आपस का झगड़ा था और मुझे बोला गया कि तुमने मजदूरों को ढील दे रखी है। अब देखो बेरोजगार हो गया हूं और कोई काम धंधा ढूंढूंगा।
तभी अनीता सबके लिए चाय बनाकर ले आई और समोसे भी। चाय समोसे का दौर चल रहा था कि तभी आकाश का दोस्त बोलता है,
भाभी आपके हाथों में जादू है, सच कहता हूँ। इतनी जगह के समोसे खाता हूँ, लेकिन जहां भी खाता हूँ हमेशा यही ख्याल आता है कि आपसे अच्छा समोसा कोई नहीं बनाता।
धन्यवाद भैया, आप इनको समझाओ ना, इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, एक काम करती हूँ मैं, आज मैं थोड़ा कुछ अलग बना कर लाती हूँ।
अनीता रसोई में जाती है। उसने पहले से ही रात के खाने के लिए चने उबाल कर रखे थे। वो प्याज काट लेती है और फिर लाल हरी चटनी, दही, चने और कुछ अपने हाथों के बनाए हुए चाट मसाले को डालकर वो समोसे की बढ़िया चाट तैयार करती है और फिर अपनी सास और आकाश के दोस्त को खाने के लिए देती है। अरे वाह अनीता, ये समोसे की चाट तो बहुत ही अच्छी बनी है। बस माँ जी अभी अभी रसोई में खड़े खड़े ख्याल आया कि कुछ अलग करके देखती हूँ, शायद ये चाट खाने के बाद इनका मूड ठीक हो जाए।
मुझे माफ कर दो अनीता, मैं देख रहा हूं सुबह से तुम मुझे खुश करने की कोशिश कर रही हो। भाभी बुरा ना मानो तो एक बात बोलूं?
हाँ हाँ भैया बोलो, इसमें बुरा क्या है?
बिल्कुल भी बुरा मत मानना, मुझे बस अभी बैठे बैठे ख्याल आया कि जब आपके हाथों में इतना स्वाद है, आपने इतनी अच्छी चाट बनाई है, एकदम अलग टेस्ट हो गया इन समोसों का। मेरी बात मानो तो आप ये काम शुरू कर लो और आपको तो डबल फायदा है। देखिए आपने नीचे दुकान किराए पर दी हुई है, उस दुकान को आप अपने इस्तेमाल में ले लो, समोसे चाट की दुकान खोल लो। कसम से बता रहा हूं, आप लोगों की नौकरी ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको।
आकाश का दोस्त चला जाता है, लेकिन अनीता के मन में उथल पुथल शुरू हो जाती है। वो बहुत सोचती है कि वो ये काम कर सकती है तो फिर क्यों न करे। आकाश शाम को बाहर टहलने के लिए चला जाता है और अनीता अपनी सास के पास बैठी थी। बच्चे अपना होमवर्क कर रहे थे। माँ जी, मुझे भैया की बात बहुत सही लगी, क्यों ना हम लोग अपना काम शुरू करें। प्राइवेट जॉब का तो ऐसा ही है, आज मिलेगी कि कल मिलेगी पता ही नहीं। मुझे भी उसकी बात बिल्कुल सही लगी, बस तुझे कहने से डर रही थी कि कहीं तू ये ना सोचे कि बेटे की नौकरी चली गई तो बहू को काम पर लगा दिया। ये सुनकर अनीता थोड़ा सा गुस्सा अपनी सास को दिखाती है और बोलती है, इतने सालों से इस घर में ब्याह कर आई हूँ, आप मुझे पराया समझती हो क्या? ये घर मेरा भी तो है, यहाँ पर होने वाले सुख दुख की मैं पूरी भागीदार हूँ। अनीता की बात सुनने के बाद सास अनीता को गले से लगा लेती है और आकाश के आने के बाद सब लोग बैठकर इसी बात पर चर्चा करते हैं और आखिरी में तय होता है कि अनीता अपनी समोसे चाट भंडार की दुकान को खोलेगी। उनकी अपनी दुकान थी। उन्होंने किराएदार को सारी स्थिति समझाई और दुकान पर सामान लगाकर अपना समोसा चाट भंडार खोल लिया। आस पड़ोस के लोग तो जानते ही थे कि अनीता कितने अच्छे समोसे बनाती है और जब उन्हें पता चला कि अनीता ने समोसा चाट भंडार खोला है तो शुरू की कस्टमर अनीता की वही बने। <laughs> देखो तो टेक्नोलॉजी ने बच्चों को कितना एडवांस बना दिया है, छोटा है लेकिन कितने पते की बात बोल गया।
हाँ अनीता, सचमुच में कितनी अच्छी बात बोली है इसने। मैं तो वैसे भी खाली बैठा हुआ हूं, क्यों ना हम लोग कुछ ऐसा करें कि हम ऑनलाइन डिलीवरी का काम शुरू करें। मेरा एक दोस्त है, वो इस काम में मेरी मदद कर सकता है।
दोनों पति पत्नी बैठकर इस बारे में बात करते हैं और फिर आकाश अपने दोस्त से मिलने के लिए चला जाता है। वो उसे बताता है कि किस तरीके से तुम लोगों को काम करना है कि तुम्हें घर बैठे ही ऑर्डर मिले। वो उनकी साइट बनाता है, कुछ फूड डिलीवरी कंपनी से उनको अटैच करवाता है। थोड़ी सी मेहनत अनीता की बढ़ जाती है। कुछ समय तो उसे ये सारी स्थिति संभालने में भी दिक्कत आई, लेकिन फिर उसने धीरे धीरे चीजों को समझा और उसी तरीके से काम करना शुरू किया।
अनीता की दुकान पर उसके समोसे की चाट इतनी जल्दी फ़ेमस हो गई कि इसका अंदाज़ा खुद अनीता को भी नहीं था। फिर दुकान पर खड़े होकर चाट खाने वाले लोगों की भीड़ भी रहती और ऑनलाइन समोसे की चाट वालों की भी। अनीता सवेरे उठ जाती, आलू उबालती और उसका मसाला तैयार करती। इस काम में अनीता का पति और उसके सास भी उसकी पूरी मदद करते। सुबह ग्यारह बजे से उनका काम शुरू हो जाता और रात के आठ बजे तक वो निरंतर अपना काम करते रहते। एक दिन,
अनीता, सच कहता हूँ, तुम मुझे बाद में पसंद आई थी और तुम्हारे हाथ के बने हुए समोसे उससे पहले। तुम्हारे हाथों के जादू ने कमाल दिखा दिया। मैं वो दिन नहीं भूल सकता जब मेरी नौकरी छूटी और तुमने सारी स्थिति को कैसे समझदारी से संभाल लिया।
बेटा, यही परिवार होता है। ये नहीं कि एक दूसरे को ताने दो, एक दूसरे की कमियों को बताओ। परिवार तो वो होता है जो अपने परिवार को किसी भी परिस्थिति में संभाल कर आगे बढ़ जाए। तेरा मेरा छोटा बड़ा ये सब कुछ बेमानी हो जाता है जब आप दिल से अपने परिवार के लिए कुछ करना चाहते हैं। और हमारी बहू अनीता ने तो कमाल ही कर दिया। खुद तो काम शुरू किया ही किया और देख तुझे भी रोज़गार दे दिया। बस भी कीजिए माँ, अब इतनी भी तारीफ़ मत करो।
माँ सच कह रही है अनीता।
पापा पापा, आज आप हमें स्कूल छोड़ने चलो ना।
चलो तो फिर जाकर बाहर खड़े हो, मैं स्कूटर निकालता हूँ।
आकाश अपने दोनों बच्चों को स्कूल में छोड़ने के लिए जाता है कि तभी वो देखता है कि बच्चों की प्रिंसिपल गाड़ी से उतर रही हैं। आकाश मैडम को नमस्ते करता है तो वो उसे आवाज़ देकर रोक लेती हैं। अरे आकाशी, एक मिनट, जरा मुझे आपसे बात करनी थी। आकाश को लगा कि बच्चों ने ज़रूर स्कूल में कोई शरारत की है।
जी मैम बोलिए, क्या बच्चों ने कोई शरारत कर दी?
<laughs> अरे नहीं नहीं, मैं तो आपसे किसी और सिलसिले में बात करना चाह रही थी। मेरी बहन की बेटी की हल्दी की रस्म है और उसने कहा था कि कुछ ऐसा खाना बनवाना मेहमानों के लिए जो फटाफट तैयार हो जाए और कुछ अलग भी हो। अभी आपको देखकर अचानक से ख्याल आया कि आप लोगों की तो समोसा चाट की दुकान है। मैंने भी कई बार वहाँ की चाट खाई है, बहुत ही लाजवाब बनती है। तो क्या आप इस तरह का ऑर्डर लेना पसंद करेंगे?
हाँ जी क्यों नहीं, हमारा तो ये काम है, आप सारी डिटेल मुझे बता देना, मैं अपनी पत्नी अनीता को सारी बात बता दूँगा, आप बेफिक्र रहिए, काम हो जाएगा।
पैसों के लेन देन की बात को बाद में छोड़कर आकाश आकर अनीता को ये सारी बात बताता है। प्रिंसिपल का फोन अनीता के पास आता है तो अनीता हाँ बोल देती है और फिर एक अच्छे अमाउंट पर यह बुकिंग तय हो जाती है। यकीन नहीं हो रहा ये काम चल पड़ा। सच में मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं अपने परिवार के लिए कुछ कर पा रही हूँ। और आकाश, आपके सपोर्ट के बिना तो ये बिल्कुल भी संभव नहीं था। तुम दोनों तो गाड़ी के दो पहिए हो, दोनों साथ चलोगे तो हमेशा कामयाब रहोगे। अनीता और आकाश दोनों मिलकर प्रिंसिपल की बहन की बेटी की हल्दी की रस्म में समोसा चाट बनाते हैं। वहाँ पर दो तीन चीज़ें और थी खाने पीने की, लेकिन सभी लोग समोसा चाट की तारीफ़ कर रहे थे।
ताजे करारे समोसा पर गिरी हुई दही, हरी और लाल चटनी से स्वाद इतना ज़्यादा बढ़ गया था और वो सीक्रेट चाट मसाला जो सिर्फ़ अनीता ही बनाती थी। वहाँ पर काम करते करते ही अनीता को एक दो और ऑर्डर मिल जाते हैं। अब अनीता ने अपने घर के नीचे वाले पूरे हिस्से को इसी काम के लिए तैयार करवा दिया। उसके पास अब कई लोग काम करते थे और इस तरह अनीता ने समोसा चाट बनाकर कामयाबी का एक नया मुकाम हासिल किया।